हेलो फ्रेंड्स, मैं होगा और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana में उन सभी किसानों के बारे में बात करने वाले हैं जिनके पेमेंट स्टेटस में payment stop by state और रिक्वेस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट बता रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, उन सभी किसानों के बारे में बात करने वाले हैं जिनका पेमेंट रोक दिया गया है। बहुत सारे किसान भाई कमेंट कर रहे हैं कि क्या हम लोगों को दिवाली से पहले पैसा नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कि अगर आपके पेमेंट स्टेटस में payment stop by state और रिक्वेस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट बता रहा है तो आपको दिवाली से पहले पैसा मिलेगा कि नहीं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक किसान भाई का स्टेटस दिखाते हैं, उसी के माध्यम से आपको बताएंगे। तो आपको पता है स्टेटस चेक करने के लिए आपको pm kisan की official website pm kisan dot G O V dot in पर आना होता है। इसमें आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बेनिफिशरी स्टेटस का, इसमें आपको क्लिक करना होता है। चलिए इसमें क्लिक कर लेते हैं। इसमें क्लिक करने के बाद आपको जो है तीन ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आधार नंबर, अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर। तीनों में से किसी एक को यहाँ पर डालने के बाद जब आप गेट डाटा पर क्लिक करते हैं तो आपका स्टेटस शो होने लगता है। चलिए एक किसान भाई का स्टेटस आपको दिखा देते हैं। एक किसान भाई का स्टेटस ओपन कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका पेमेंट स्टेटस में first instalment payment stop by state और रिक्वेस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट बता रहा हूँ, मतलब इनका पेमेंट रोक दिया गया है। तो ऐसे किसान भाई कमेंट कर रहे हैं कि मेरा पेमेंट दिवाली से पहले आएगा कि नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका registration date status registration done है, रजिस्ट्रेशन डेट मिल चुका है, एक्टिव इनएक्टिव में एक्टिव, आधार वेरीफाई है, पेमेंट मोड अकाउंट है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं इनको pfms अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है, pfms रिस्पॉन्स डेट भी नहीं मिला है। यहाँ पर pfms जो है यहाँ पर correction is pending at state बता रहा है, मतलब इनका अभी जो है फॉर्म करेक्शन जो है पेंडिंग पर है, इनका जो है अभी सुधार लंबित है, state पर इनका जो है सुधार लंबित बता रहा है, मतलब इनका अभी सुधार नहीं हुआ है। जैसे ही सुधार होगा यहाँ पर रिस्पॉन्स डेट मिलेगा। तो इनको रिस्पॉन्स डेट जब तक नहीं मिलेगा pfms रिस्पॉन्स डेट, तब तक इनको जो है पैसा नहीं मिलेगा। अब बात आता है कितना लेट लग सकता है पैसा आने में। तो पैसा आने में इनका जो है रिस्पॉन्स डेट आने में जितना लेट लगेगा उससे आपको और एक महीना टाइम रखना होगा, क्योंकि पैसा आने के लिए आपको सबसे पहले आपका वेटिंग पर अप्रूवल आएगा, फिर आपका आरएफटी आएगा, फिर आपका जो है एफटीओ जनरेट होगा, तभी आपको पैसा मिलता है। तो ये तीन प्रोसेस होने में आपको कम से कम एक महीना लगता है। और यहाँ पर जो है करेक्शन is pending बता रहा है, तो इनका जो है pfms रिस्पॉन्स डेट आने में जो टाइम लगेगा कम से कम अभी से और कम से कम इनको डेढ़ से दो महीना वेट करना होगा, तभी इनको पैसा मिलेगा। तो ऐसे किसान भाई को दिवाली से पहले पैसा नहीं मिलेगा, क्योंकि इनका जो है कुछ गलती के कारण इनको जो है Correction is pending at state बता रहा है और इनको अभी तक P F M S response date नहीं मिल पाया, जिस कारण से इनका P F M S verify नहीं हुआ है और इनका पेमेंट रोक दिया गया है। जिले के अनुरोध पर state द्वारा इनका पेमेंट रोक दिया गया है। तो इन किसानों को और कुछ दिन का वेट करना होगा, कम से कम इन लोगों को जन जनवरी तक पेमेंट मिल सकता है। फर्स्ट जनवरी तक इनको जो है पेमेंट मिल सकता है, क्योंकि अभी जो है P F M S response date आने में और टाइम लगेगा। अभी जैसे ही वेरीफाई होगा तभी इनको पैसा मिलेगा और अभी जो है वेरीफाई होने में थोड़ा लेट हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो अपात्र किसान थे और वह लाभ ले रहे थे, जिस कारण से अभी जांच जो है बहुत अच्छी अच्छी तरह से चल रहा है। रिपोर्ट अच्छी तरह से बनाया जा रहा है कि आप सही किसान है कि नहीं, आप पात्र किसान है कि नहीं लाभ लेने के लिए। अगर आप पात्र किसान हैं तभी आपको लाभ दिया जाएगा, अगर आप अपात्र किसान होते हैं तो आपको लाभ नहीं दिया जाएगा। अगर आपका बेनिफिशरी लिस्ट में नाम भी आ गया है तो आपका नाम हटा दिया जाएगा और फिर आप अगर आपको पैसा मिल रहा है तो पैसा भी आपसे वापस लिया जाएगा। बहुत सारे किसान जो है ऐसे में फंस चुके हैं, उनको पैसा रिटर्न भी करना पड़ रहा है। तो आप अगर सही किसान है तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, आपका वेरीफाई हो जाएगा और आपको पैसा मिलने लगेगा। ऐसे में बहुत सारे किसान जो है कमेंट कर रहे हैं कि पैसा मिलेगा कि नहीं, तो पैसा ज़रूर मिलेगा और आपको जितने किस्त का पैसा बन रहा है उतने किस्त का पैसा एक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका रजिस्ट्रेशन डेट बारह नौ दो हज़ार बीस है। तो इनका जो है अभी तक छः किस्त का पैसा मिल जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक एक किस्त का पैसा नहीं मिला है, तो इनको एक साथ छः किस्त का पैसा मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, जैसे ही आपका सुधार होगा आपको पैसा मिल जाएगा। और दिवाली से पहले आपको चांस नहीं है कि आपको पैसा मिल जाए, तो आपको दिवाली के बाद ही पैसा मिलेगा। आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको पैसा जो है आपके अकाउंट में क्रेडिट होगा एक साथ छः किस्त का पैसा। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स।